क्योंकि जब वो पाप राज करता है, तो वो पाप बहार दिखाई देता है, लोगों के बीच में दिखाई देता है, अरे देखो उनका लड़का देखो, किस तरीके के गंदे-गंदे काम करता है, उनकी लड़की देखो, लड़की हो के कैसे कैसे काम करती है? प्रभु येशु मसी के मदुना में आप सबको जय मसी की प्रभु आप सबको भताय से आशिदे आमीन हम सीख रहे हैं परकाशिद वाक्य की पुस्तक के बारे में परकाशिद वाक्य के इस संक्रा में आप सबका सौगत है पिछले संदेश में हमने सीखा था प्रकाशिद्वा के एक अद्हय के पांच पग में वहां पर हमने तीन बाते जो थी वो सीखी थी प्रभी येशु मसिख के बारे में पहली क्या सीखी थी कि वो विश्वास योग mobil शाक्षी है कैसे इस बारे में हमने सीखा था और दूसरा भाग जो हमने सीखा था, मरे वो में से जी उटने वालों में पहलोटा है, किस तरीके से वो मरे वो में से जी उटने वालों में पहलोटा है, इस बारे में सीखा था, और तीसरा जो हमने परकाशिद वाके एक अध्या है कि पांच पत कई, तीसरा भाग जो हमने सी प्रत्विके राजाओं का हाकीम यानी प्रत्विके राजाओं के उपर शासन करने वाला जो है वो प्रभुयेश्यु मसी है यह तीम बात उसके विश्य में हमने सीखी थी आज हम सीखेंगे परकाशिद वाके की भुस्तक उसका पहला अध्याए उसके चटे पत के बारे में आईए पहले हम इस चड़े पत को पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं कि परमेश्व का वचन क्या कहता है। और हमें एक राज और अपने पिता परमेश्व के लिए याज़क बना दिया, उसकी महिमा और पराकरम युगान यूग रहे, आमीन। अब यहां बड़ी महत्पूर बात है, देखें यहां पर क्या है कि परमेश्व के लिए एक राज़क बना दिया, पहली चीज़, और दूसरी चीज़, हमें परमेश्व के लिए क्या बना दिया, याज़क बना दिया, हमें परमेश्व का याज़क बना दिया, परमेश्व का का शाशक नहीं है बलकि वो परमेश्व के राज का शाशक है और राजाओं का राजा है और प्रभू का प्रभू है इसलिए जब हम उसके राज में परवेश करते हैं तो वो चाहता है कि हम ऐसे ही नहीं गूमते फिरें जैसे बहुत से लोग हैं इस संसार में कुछ भी नहीं मगह प्रभु येश्रु मसीह चाहता है कि उसकेर राज्य में हर एक इतान कुछ ना कुछ बन कर रहे हैं और इसलिए वह एक राज इस्त्वापित करता है, मनुश्यों का एक एसा राज एक याज़को का राज जो है, वह प्रभु येश्रु मसी jury बनाता है। परमेश्वक के लिए एक राज और शाषक जो है वो परमेश्वक बनाना चाहता है अगर पहले पढ़ा लेते हैं निर्गमन 19 सदय है उसके 6 पद में और तुम मेरी दृष्टी में याजको का राज और पवितर जाती ठेरोगे जो बाते तुझे इस्रेलियों से कहनी हैं वे यही हैं अब यहां परमेश्वक क्या कह रहा है कि तुम क्या ठेरोगे तुम मेरी दृष्टी में यानि परमेश्वक की दृष्टी में याजको का राज और पवितर जाती जो है वो ठेरोगे परमेश्वक क्या देखे प्रवियश्वक मसी के राज में जो उसका राज आने करें परमेश्व के राज में परवेश करने के लिए मगर अब इस जब पद में पढ़ते हैं जब परकाशिद वाकी के अंदर आते हैं तो वो कहता है कि उसने हमें परमेश्व के राज के लिए एक ओधा दिया है एक विशेश बात जो है वो है कि याचको का समाज याचको का राज बनाया है हमारा याचको का राज है जो जिस पर प्रवियेशु मसी जो है शासंग करता है और एक परमेश्व की पवित्र जाती बनाई है देखे जाती क्या है आज इस संसार के नदर बहुत सी जातिया है सब जाती एक से बढ़कर है मैं किसी के बारे में कृटिसाइज जो जिस तरीके से समझ रहा है ठीक है अच्छी बात है वो उसका सोच उसके विचार है परंतु यहां जो परमेश्व का विचार है जो परमेश्व का वचन इस बात को कहता है कि जो भी मनुश उसके राज में परवेश करता है वो जो है एक पवित्र जाती के रूप में पर परवेश करता है परमेश्व का वचनिया बताता है देखे अब यहां पर क्या लिखा पहला पत्रस दो अधियाए उसके नौपत को यह पहला पत्रस दो अधियाए उसके नौपत को जो है वो सपोर्ट कर रहा है निर्गमन की बात पर जो परमेश्व ने वहां पर कही है अब परमेश्व पत्रस के द्वारा जो है माध्यम से ये बात हम तक भी पचा रहा है हम जो अनचाती हैं जितने भी लोग हैं यहां लिखा है पहला पत्रस दो के नौ में पर तुम एक चुनावा वंश और राजपद अधिकारी रियाजकों का समाज और पवित्र लोग और में से अपनी अद्पुद जोती में बुलाया है उसके गुड़ों को प्रिगट करो यहां ध्यान देने की बात है यहां विशेश ध्यान सबसर पहली बात क्या है जब हम परमेश्व का वचन पढ़ते हैं यशाया नौ अध्या उसका दो पत पढ़े लेना उसके अंदर लि कर क्यों आया है ताकि हम उसके जोती में राज में परवेश कर सके और उसमें क्या परमेश्व की पवित्र पंजा बने परमेश्व के याजग बनकर रह सके परमेश्व के लिए काम करने वाले बन सके जो पतरस्व में लिखा हुआ है परमेश्व का वचन जो है उस बात को वो सारी चीजे जो हैं परमेश्व के लिए एक राज और याजग बनाया और वे प्रत्वी पर राज करते हैं अब ध्यान दीजेगा यहां पर कह लिखा हुआ है कि उन्हें हमारे परमेश्व के लिए एक राज हम खुद एक राज हैं और याजग बनाया है अब यहां पर दो बाते हैं यानि हम खुद अपने आप में परमेश्व का एक राज हैं परमेश्व ने हमें खुद एक राज बना दिया हैं और हम जो ह परकाशित वाक्य कि पुस्तक जो है वो छोटी सी छोटी बातों को जब पढ़ते हैं बड़ी घहराई नजर आती है और हमें ये पता चलता है कि परमेश्वर हमें कितना प्यार करता है और किस तरीके से हमें कहां रखना चाहता है परमेश्वर हमें यहां रखना चाहता है और हम रहे कहा रहे हैं हम यहां रहे हैं और इसलिए परमेश्व का वचन जब आप पढ़ेंगे तो वो कहता है कि मैंने तुम्हें पूच नहीं सर ठराया है जी हाँ परमेश्व ने पूच नहीं ठराया है कि हम किसी के पीछे दुम हिलाते फिरें परमेश्व ने सर ठराया है ता सबसे पहले हम बात करेंगे कि परमेश्रक के हम कैसे परमेश्रक का राज हो सकते हैं बड़े ध्यान से देखे हर बात को समझने की कोशिश कीजिएगा रोमियो 6-10 के बारमा पत पहले मैं पढ़ूँगा यहां लिखा है इसलिए पाप तुमारे नश्वर सरीर में राज ना करे कि तुम उसकी लालसाओं के अधिन रहा हो अब यहां पर क्या लिखा पौलूस क्या कहता है कि पाप तुमारे नश्वर यानि मरन हर शरीर में पाप राज ना करे इसका मतलब क्या है कि पाप जो है हमारे शरीर में हम अकेले तो मनुश्या है अब इसका मतलब पाप का राज हमारे अंदर है पाप हम पर राज करता है पाप हम पर शाशन करता है पाप हम पर प्रभूता करता है अब किस तरीके से करता है अब पाप का राज कै कैसे होता है कि हमारे अंदर से बुराइया निकलती हैं, बुराइया उत्पन होती हैं, छल कपट की बाते उत्पन होती हैं, वैविचार की बाते उत्पन होती हैं, जूट और फरिब की बाते उत्पन होती हैं, चोरी और चकारी की बाते उत्पन होती हैं, ये सारी बाते जो है वोत्पन हो रही है तो इसका मतलब क्या है कि पाप हम पर राज कर रहा है हम जो है अकेले एक अकेला इंसान एक पाप का राज हो सकता है तो क्या हम परमेश्व के अकेले इंसान परमेश्व के राज नहीं हो सकते है अब वो कैसे है आगे देखेंगे इन बातों को पहले इन च शरीर के काम बताए गए हैं, लीला किर्डा, वेवी चार, मूर्ति पूचक, लड़ाई, जगड़ाई, ये सारी चीज़े जो हैं, चोरी, चकारी, ये सारी चीज़े जो हैं, वो बताए गए यहां पढ़ लीजेगा, आप गलती हो, पांच अद्य हैं, उसका उन्ने से 21 राज कर रहा है, बल्कि कौन राज कर रहा है, शैतान हमारे अंदर राज कर रहा है, वो पाप, उसका पाप जो है, और वो जो पाप है, वो हमारे अंदर राज कर रहा है, और वो राज जो है, वो नहीं करना चाहिए परमेश्व का, वचन इस बात को बताता है, परमेश्व जिसके लिए तुम एक देह होकर बुलाई भी गए हो तुमारे हिर्दे में राज करे और तुम धन्यवादी बने रहा हूँ देखे मसी की शान्ती जब हमारे हिर्दे में राज करती है तो इसका मतलब क्या है कि हम जो हैं मसी का राज हो जाते हैं अब कौन सी शान्ती है मसी की अब मैं आपको सभी पद नहीं पढ़ा रहा हूं, अगर मैं आपको चाहूंगा कि आप उसको जरूर निकाल के पढ़ें, यहना 14 का 27 पद है, अब यहना 14 उसके 27 पद में कहले का, मैं तुम्हें शान्ती दिये जाता हूं, अपनी शान्ती तुम्हें देता हूं, जैसा संसार मैं तुम्हें नहीं देता, तुम्हारा मन व्याकुल ना हो और ना डरे, अब यहां पर क्या मतलब है, कि प्रभी येश्व मसी जो शान्ती छोड़ गया हमारे लिए, जो शान्ती हमें दे गया है, क्या वो शान्ती हमारे जीवन में है, या वो शान्ती हमारे जीवन में दि अर्थात परमेश्व का एक राज है और वो राज क्या है क्योंकि वो शांती है अब वो शांती जो है वो हमारे जीवन से निकल कर वो शांती जो है हमारे परिवार में राज कर रही है हमारे महले परोस में राज कर रही है हमारे प्रिये जनों में राज कर रही यानि मनुश्य में निकल रही, किस में से निकल रही है, हमारे अंदर प्रभू अपनी शांती का राज इस्थापित करे हुए है, और वो शांती निकल कर दूसरे मनुशों पर फैल रही है, यह नहीं कि सिमट के यहीं रह गई, क्योंकि जब पाप राज करता है, तो वो पाप बाहर दिखाई देता है, लोगों के बीच में दिखाई देता है, अरे देखो उनका लड़का देखो, किस तरीके के गंदे-गंदे काम करता है, उनकी लड़की हो कैसे काम करती है, लोगों लोग देख रहे हैं कि उनके, क्योंकि वो बुराई, वो बुरी बाते, वो समाज में निकल कर जा र प्रभू की शांती है हमारे जीवन के अंदर जो प्रमिश्व का वचन कहता है जैनते हैं प्रभू की शांती होती है तो हमें एक सुरक्षा भी प्रदान करती है कैसे पहले थलस्नकियों पाँच अध्याइज 23 पत क्योंकि जब प्रभू की शांती नहीं है तब हमारे जीवन हमारा जीवन जो है आशुरक्षित है हम सुरक्षित नहीं है और जब प्रभू की शांती होती है तो हम सुरक्षित महसूस करते हैं क्योंकि वो प्रभू की शांती जो है प्रभू के राज को इस्थापित करती कर सकता है या उसके को बिगाड़ सकता है कदापी नहीं अब निकालेजे पहला थरसन का परमेश्वर यानि हमारा जो हमारे जो प्राण हैं हमारी जो देह हैं हमारे पूरे पूरे परमेश्वर प्रवियेश्व मसी के आने तक परमेश्वर की शांति अगर हमारे अंदर राज करती है तो वो परमेश्वर जो शांति का परमेश्वर है वो हमारे अंदर राज करता और वो हमारे प्रान को, हमारे देह को, हमारे चीजों को क्या करता है, सुरक्षित रखता है, जब तक उसका एकलाता पुत्र जो है, इस दुनिया में दोबारा ना आ जाए, और जब वो दोबारा आता है, तो वो हमें देखता है कि परमेश्वरा राज कर रहा है, मेरा पिता इसमें राज करता है, ये मेरे पिता का राज है, और मैं इस पिता के राज को अपने राज में ले जाओंगा, देखें, पिता के राज को जो मैं और आप हैं, इस राज को अपने राज में मिला लेगा, जिहां, जब वो अपने राज में मिला लेगा, तो एक बहुत बड़ी बात होएगी यह पहली बात ही दूसरी बात जो है अब दियान दीजेगा दूसरी बात बड़ी महत्पूर्ण है बड़ी इंपॉर्ट बात यह भी है यहां कहा लिखाववा है पहला कुरंतियों चारद है उसका 20 पत है क्योंकि परमेश्व का राज बातों में नहीं दियान द दुनिया पे है वो राजाओं का राजा है वो प्रहुओं का प्रहुओं दिखाइए तो उसकी प्रहुता कहा है उसका राज कहा है अरे हमारे अंदर है वो बातों में नहीं होता है परमेश्व का राज आने वाला है परमेश्व का राज निकट है परमेश्व का राज तु तो ये शुमसी बही उसका शाषन भी तो दिखाई ना करते हुए कि वो शाषन कर रहा है हमारे अंदर इसलिए वो कहता है पॉलूस बिल्कुल सही कह रहा परमेश्व का वचन जो है पॉलूस के दिमाग में ये बात डाली कि लोगों को बता क्योंकि परमेश्व का राज बात भी देता रहा और चालिसमें दिन चाब वो जाने वाला था तो जाने से पहले उसने अपने चेलों से एक बात कही कि तुम जो है येरुशलम में ही ठेरे रहना इसके बाहर ना जाना जब तक तुम सौर्गिये सामर्थ ना पाओ अब यहां ध्यान देने की यह आप पढ़ स लुका 24 के 49 पद में कि जब तक सौर्गिये सामर्थ तुम्हें ना मिले जब तक वह सामर्थ राज तुमारे अंदर ना आ जाए तब तक तुम उस राज की बात मत करना जिस राज को इस्थापित करने के लिए प्रभू आने वाला है एक नए आकाश एक नहीं प्रत्वी ए उस राज में जो है हमें समलिद करने के लिए आ रहा है और परमेश्व का वचन क्या करा है जब प्रेरितों के काम एक आठ पाओगे लिखा हुआ है परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे यहां लिखा हुआ परमेश्व का वचन क्या क जाता है और इसलिए पॉलूस को पहला कुरंतियों 6 अदय 19 पद में बड़ी बहुत ऐसी बात लिखता है जिससे यह पता हो जाता है पहला कुरंतियों 6 के 19 में क्या लिखा हुआ है वहाँ पर एक सवाल के साथ शुरू करता है क्या तुम नहीं जानते कि तुम परमेश्य के प पवित्रात्मा का मंदिर हो क्या तुम नहीं जानते कि तुम तुमारी देह पवित्रात्मा का मंदिर है यानि हमारी देह जो है पवित्रात्मा का मंदिर है जब पवित्रात्मा हम जो परमेश्य का मंदिर है जब पवित्रात्मा इस देह के अंदर आता है तब पवित्रात् इस देह के अंदर बात करती है तो इसका मतलब परमेश्व जो है वो राज करने लगा परमेश्व की सामर्थ जो है वो राज करने लगी और परमेश्व की सामर्थ जो है वो निकलती है लोग देखते हैं कि अरे इसके अंदर परमेश्व की सामर्थ है इसके अंदर से परमेश परमेश्व की सामर्थ इसमें से निकलती है आप जानते हैं जब चेले और पालूस थे इस दुनिया में मनुशी थे और जब उनको सामर्थ मिली जब पवित्र आत्मा की सामर्थ मिली तो वो सामर्थ क्योंकि परमेश्व का सामर्थ का राज उनके जीवन में था और वो सामर् से उसके शडीर के अंदर से दिखाई देते थे निकलते हुए आप देखें जब पॉलूस या जब निकलते थे तो लोग अपने मरीजों को आप पढ़ लीजेगा प्रेरितों के काम को जो लोग थे वो अपने मरीजों को सड़क के किनारे डाल देते थे और क्या करते थे वो इसली डाल देते थे ताकि पत्रस की और यहना की या उनके चेलों में से किसी की या पॉलूस की चाया जो है उनकी मरीज पर पढ़ जाए और वो मरीज पर जब उनकी छाया पढ़ती थी मरीज चंगा हो जाता था अब देखे परमेश्व की सामर्त बहार निकल दिखाई दे रही है परमेश्व के राज का जो वनन है वो दिखाई देना चाहिए वो दिखाई दे रहा है कि परमेश्व की सामर्त जो है उस में से निकल रही है लोग अपने रुमालों को और अंगोचो को उनके शरीर से छुआ के मरीजों पे डाल देते थे और मरीज जिंदा हो जाते थे या मरीज चंगे हो जाके थे उनको चंगाई मिलती यानि परमेश्व की सामर्थ जो थी निकलकर उन कप्रों में आ जाती थी परमेश्व की सामर्थ जो थी उनकी चाया देखे चाया भी कितनी पवित्र थी यानि चाया के उनकी चाया के अंदर तक परमेश्व के राज की सामर्थ थी परमेश्वा की जो सामर्थ थी उनकी चाया में भी राज करती थी और उनकी चाया से लोग जो थे वो चंगे हो जाते थे एक बड़ी अद्बुत और बहुत बड़ी बात थी परमेश्वा का वचन कहता है और इसलिए बधन सहिता 105 और उसके 4 पत में क्या कहता है यहवा और उसकी सामर्थ को खोजो उसके दर्शन के लगातार खोजी बने रहो अब परमेश्वा क्या कहा रहा है इसलिए उसकी सामर्थ को खोजो और उसके दर्शन के लगातार खोजी बने रहो क्यों खोजी बने रहो ताकि परमेश्व का दर्शन मिले और हमें उसकी सामर्थ प्राप्त हो जाए इसलिए परमेश्व कहता है और फिर क्या कहता है देखे सामर्थ को खोजने का मतलब क्या है मैं फिर आपको दियान देता हूँ क्यूं कहता है कि सामर्थ को खोजो मती 6 के 33 म का मतलब क्या है कि हम उसके राज को खोजे उसकी सामर्थ के राज को खोजे परमेश्व का वचन जो है इस बात को बता रहा है मेरे प्यारे भायों भेनों आईए हम परमेश्व के राज में जो है परवेश करें परमेश्व के राज को खोजे परमेश्व का वचन इस बात को क इसी उने उससे पूछा कि परमेश्व का राज कब आएगा तो उसने उनको उत्तर दिया परमेश्व का राज द्रश्य रूप में नहीं आता द्रश्य रूप में का मतलब क्या है कि ऐसा नहीं है कि वो दिखाई दे रहा है कि यह है परमेश्व का राज अब भहिया क्या है य अमरीका में जो उनके राजा है, उनका राज है, अमरीकन लोगों का राज है, वो दिखाई दे रहा है, ऐसे परमेश्व का राज नहीं दिखाई देता है, और दिखाई भी देता है, मगर इस तरीके से नहीं दिखाई देता है, जैसे हम देखना चाहते हैं, मगर परमेश्व उसका राज बनने के कोशिश करेंगे अब परमेश्व का राज जैसे हमने पड़ा कि जब परमेश्व की शांति हमारे अंदर है तो यह उसका मतलब परमेश्व का राज हमारे अंदर इस ठापित हो चुका है knowing परमेश्व के सामर्त का राज जो है हमारे अंदर Kelsey में श्टापीत हो चुका है क्योंकि वो निकलता हुँआ दिकھाई दे रहा है जैसे पॉलूस और चेलों में से निकलता हुँआ दिकाई दिया था इस तरीके से जो है वो निकलता हुँआ दिखाई देगा मगर ध्यान रखें, इसी के 21 पत में लिखा, लूका 17 के 21 में और लोग ये ना कहें, देखो यहाँ है या वहाँ है क्योंकि देखो परमेश्व का राज तुमारे बीच में है अब कैसे बता दिया देखे वो कोई तुम से यह ना का है परमेश्व का राज महा चुका परमेश्व का राज महा इस्थापित होगा और कैसे इस्थापित होगा हमारे अंदर इस्थापित होगा परमेश्व की शां मती 18 और उसका 20 पत है क्योंकि जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इखटा होते हैं, वहां मैं उनके बीच में होता हूँ, अब यहां पर क्या है प्रभु येश्व मसी जो राजाओं का राजा है और प्रभु का प्रभु है, प्रभु येश्व मसी वहां पर है, क्योंकि यह हमारा विश्वास है और जब प्रभु येश्व मसी वहां पर उपस्त है तो इसका मतलब प्रभु जो राजा है हमारा प्रभु उपस्त है तो इसका मतलब प्रभु का राज वहां पर है, तबी तो उसने लुगा में कहा है कि ए छोटे जुन मड ढर क्योंकि पिता को भाया है कि तुझे एक राज दे ए छोटे जुन जब हम छोटे जुन में होते हैं प्रभू जब हमारे बीच में होता है तो समझ ये प्रभू का राज हमारे बीच में है क्योंकि राजा जब हमारे बीच में है ठीक है राजा जब बीच में है तो वो राजा इसलिए बीच में है क्योंकि इसका राज हमारे बीच में है और वो अपने राज के समय जो है वो आता है मैं जादा समय नहीं लूँगा बस एक पद और पड़ा हूँगा क्योंकि परमेश्व का राज कि कहा है अभी हमने जैसे पड़ा कि परमेश्व के राज की सामर्थ जो है वह हमारे अंदर है जब परमेश्व का सामर्थ हमारे अंदर है तो परमेश्व का राज है तो परमेश्व की सामर्थ ना ले लिजाए क्योंकि जब प्रभु येश्व म छे पद में लिखा हुआ है और हमें एक राज और अपने पिता परमेश्व के लिए याजग बना दिया उसकी महिमा और पराकरम यूगान यूग रहें आमिन के याज़ग बन चुके हैं तो हमारे अंदर परमेश्व की महिमा और परमेश्व का जो पराकरम है वो युगान-yug तक रहे और वो कहता आमिन का मतलब ऐसा ही हो यानी यूगान-yug तक कैसे रहगा आप आप हमारा जीवन है कितना फिर मर चाहेंगे अगर परमेश्व का राज हम पर करता है परमेश्व की हुकुमत अगर हमारे जीवन पर है और प्रभी येश्व मुसी का शासन अगर हमारे जीवन में है परमेश्व की शांती और उसकी सामर्थ हमारे अंदर है तो हम मर भी जाएंगे तब भी हम परमेश्व का राज बने रहेंगे और वो कभी ख पासे दे, आमें